अब मुझ आत्मा को ये शिव शक्ति का स्वरूप अनुभव करने के लिए क्या करना होगा वो मैं आपको संक्षेप में बताती हूँ, क्योंकि शिव है Shiv Baba और Shiv Baba का स्वरूप है निराकार ज्योतिर्मय बिंदु। पक्का है ना सबको? हाँ, पक्का है ना सबको? और मैं हूं शक्ति, तो मुझ शक्ति का स्वरूप कैसा है ये बुद्धि में लाओ। और आप सब अच्छी तरह से जानते हैं कि मैं अपने ओरिजिनल स्वरूप में मेरी जो रियल आइडेंटिटी है, वास्तव में जो मैं हूँ, मैं खुद अपने में एक बहुत सूक्ष्म अजर अमर अविनाशी चैतन्य ज्योतिर्मय बिंदु आत्मा हूँ। ये आप सबको ज्ञान है, ठीक है? अब स्वयं से ये पूछो कि क्या मैं सारे दिन में अपने इस स्वरूप में कितना स्थित होती हूँ? क्योंकि Shiv Baba ज्योतिमय बिंदु और मैं उसकी संतान, जैसे शक्ति और शिव एक कंबाइंड स्वरूप है कि शक्ति शिव की ही है और शक्ति शिव से ही शक्ति लेकर शक्ति बनी है। अपने आप में कैसे वो शक्ति हो, उसको शिव से ही शक्ति प्राप्त हुई। वो इसीलिए क्योंकि मैं शिव की संतान होने के नाते वो मेरा पिता है, उसका भी स्वरूप ज्योतिमय बिंदु और मेरा भी स्वरूप ज्योतिर्मय बिंदु है, समान स्वरूप है।
प्यारा पिता शिव सर्वशक्तिवान है और मैं उसकी संतान मास्टर सर्वशक्तिवान हूं, क्योंकि मेरा और उसका बहुत गहरा और समीप नाता है। वैसे भी अगर कुछ जोड़ा जाता है तो दो समान चीजों को ही जोड़ा जाता है। एक बार प्यारे बाप दादा के महावाक्य चल रहे थे तो Baba ने कहा, अपने कंबाइंड स्वरूप को ऐसे महसूस करो जैसे हम एकदम आपस में जुड़े हुए हैं। माना Baba ने यहाँ तक स्पष्ट किया कि आपने देखा होगा कभी-कभी दो फल भी आपस में जुड़ जाते हैं। देखा है आपने? दो केले आपस में जुड़े हुए देखे हैं? बहुतों ने देखे होंगे। हाँ, ऐसे देखो देवी देवताओं का भी आपस में इतना स्नेह, समीपता और समानता स्पष्ट करते हैं कि उनको राधे कृष्ण को, हाँ राम सीता को बिल्कुल समीप समान जुड़ा हुआ दिखाते हैं। वो तो पोज ऐसा बना देते हैं। लेकिन यह समानता एक सूक्ष्म, हाँ ये समीपता एक सूक्ष्म समानता को दर्शाती है। कंबाइंड तो तब हो सकते हैं ना जब इतने समीप हो, इतने समीप हो। और इतनी समीपता तब संभव है जब ऐसी समानता हो। तो मैंने अपने को प्यारे Baba के इतने समान समीप स्वयं को लाया और उस समानता को लाने के लिए कई फिर समझती हैं माताएं, बहन जी हम संपूर्ण तो बने नहीं। फिर कई कहेंगे अच्छा Baba कहता है संपूर्ण बनो, पुरुषार्थ करो। कहेंगे हम थोड़ा बन सकते हैं, ये हम कहाँ बन सकते हैं, पहले ही सोच लिया। अच्छा ठीक है, वो भी Baba ने कहा है सभी एक जैसे एक समान नहीं होंगे, नंबरवार होंगे भले, लेकिन ये तो मालूम है Baba के pyaar में, Baba के साथ संबंध में तो हम कोई भी कम नहीं है। है कोई आप में से कम? एक भी माता कहे बहन जी मेरा pyaar तो थोड़ा थोड़ा है, इसका ज्यादा है। अगर हम कह भी देंगे ना इसका ज्यादा है, कहेगी क्यों मेरा कम है क्या? हाँ बोलो, है कोई ऐसी इतनी बड़ी सभा में से तो कहे खड़े हो के मेरा कम है? कोई नहीं कहेगी, कोई नहीं कहेगी। हर एक दिल से क्यों कहे, कम है भी नहीं है क्या? कम है भी नहीं, किसका भी कम नहीं है। बोलो ये सत्य है? हाँ हाँ जी ना, कोई का कम नहीं ना, सबका ज्यादा है। बोलो, जिनका ज्यादा से ज्यादा है वो हाथ खड़ा करो, सबका। Very good. तो जब आप प्यारे Baba से pyaar में कहीं भी कम नहीं हो, कोई भी कम नहीं हो, हाँ, तो आप Baba के कितने समीप हो गई, सोचो कितने समीप हो गई, अंदाज लगाओ, हाँ महसूस करो कितने समीप हो गई। तो इसी को ही कहेंगे शिव और शक्ति, कंबाइंड स्वरूप।